नमस्कार, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं HDFC के बारे में। HDFC housing development financial corporation limited. आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने जो है तेईस रुपये का डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स को दिया है। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जानकारी को साझा करते रहें। अब हम कंपनी के जो है रिजल्ट्स उनको देख लेते हैं। तो कंपनी के ये जो आंकड़े दिए गए हैं ये करोड़ में है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की बात करें तो इंटरेस्ट से इनकम हुई है तेरह ग्यारह हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ के स्थान पर दस हज़ार आठ सौ उन्यासी crore. Total revenue from operation की बात करते हैं तो सोलह हज़ार छः सौ के स्थान पर पैंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़। अदर इनकम की बात करें तो इकतीस हज़ार के स्थान पर पंद्रह हज़ार इकतीस के स्थान पर पंद्रह करोड़ और टोटल इनकम की बात करें तो सोलह हज़ार छः सौ बत्तीस के स्थान पर पैंतीस हज़ार सात सौ तिरपन करोड़। तो टोटल इनकम जो है हमें पिछले क्वार्टर मार्च 20 की तुलना में मार्च 21 में जस्ट डबल होती हुई नज़र आ रही है। अब हम कंपनी के जो ईयर ऑन ईयर पे परफॉर्मेंस है उसको भी देख लेते हैं। तो कंपनी का जो year on year revenue from operation की बात करें तो इंटरेस्ट से जो इनकम हुई है वो पैंतालीस हज़ार दो सौ तिरपन करोड़ के स्थान पर चवालीस हज़ार चार सौ इकसठ करोड़। तो ईयर ऑन ईयर में इंटरेस्ट इनकम थोड़ी सी घटी दिखाई देती है। टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एक लाख एक हज़ार सात सौ पच्चीस के स्थान पर एक लाख उनतालीस हज़ार तैंतीस करोड़। अदर इनकम की बात करें तो सत्तर करोड़ के स्थान पर सैंतीस करोड़ और टोटल इनकम की बात करें तो एक लाख एक हज़ार सात सौ पंचानवे के स्थान पर एक लाख उनतालीस हज़ार इकहत्तर करोड़। तो टोटल इनकम जो है ईयर ऑन ईयर में भी हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर की तरह ही बढ़ी हुई नज़र आ रही है। जिस प्रकार से कंपनी के ने जो आय दिखाई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, उसी प्रकार से ईयर ऑन ईयर में भी हमें प्रदर्शन कंपनी का नज़र आ रहा है। अब हम कंपनी के एक्सपेंसेस की बात अगर करते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो फाइनेंशियल कॉस्ट जो है सात हज़ार आठ सौ करोड़ के स्थान पर छियासठ सौ पैंसठ करोड़ फाइनेंशियल कॉस्ट पिछले क्वार्टर की तुलना में घटी है। अगर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की बात करें तो तेरह सौ नौ करोड़ के स्थान पर सात सौ इक्कीस करोड़ का उसमें इन्वेस्ट एक्सपेंसेस हुए हैं। टोटल एक्सपेंसेस की बात करें तो तेरह हज़ार दो सौ अंठानवे करोड़ के स्थान पर तीस हज़ार नौ सौ सड़सठ करोड़। तो अगर हम टोटल एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो वो हमें काफ़ी बढ़े हुए नज़र आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के जो है ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस है, ईयर ऑन ईयर जो खर्चे हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो कंपनी का जो ईयर ऑन ईयर एक्सपेंसेस में फाइनेंशियल कॉस्ट की अगर हम बात करते हैं तो फाइनेंशियल कॉस्ट जो है उनतीस हज़ार इक्यासी करोड़ जो है इस ईयर में है, जबकि पिछले में बत्तीस हज़ार एक सौ नौ करोड़ थी। तो पिछले वर्ष की तुलना में ये घटी हुई नज़र आती है। अब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की बात करते हैं तो पाँच हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ के स्थान पर तीन हज़ार तीस करोड़ ये जो जो एक्सपेंसेस हैं ये भी घटे हुए नज़र आ रहे हैं। अगर टोटल एक्सपेंसेस की बात करते हैं तो इक्यासी हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ के स्थान पर एक लाख इक्कीस हज़ार सात सौ पचपन करोड़ के खर्चे हमें नज़र आ रहे हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर में काफ़ी वृद्धि हमें दिखाई दे रही है।
और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जिस प्रकार से एक्सपेंसेस बढ़े थे उसी प्रकार से ईयर ऑन ईयर में भी एक्सपेंसेस बढ़े हैं। अब हम कंपनी के जो प्रॉफिट्स एंड लॉस हैं उनको देख लेते हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर हम बात करते हैं तो 4,950 करोड़ के स्थान पर 6,704 करोड़, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जो है कंपनी जो है प्रॉफिट दिखा रही है बिफोर टैक्स। अब हम बात कर लेते हैं नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो 4,341 करोड़ के स्थान पर 5,669 करोड़। तो बिफोर टैक्स हो या आफ्टर टैक्स हो, दोनों में ही हमें कंपनी की आय जो है पिछले क्वार्टर की तुलना में काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही। अब हम ईयर ऑन ईयर की बात करें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है छब्बीस हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ था, जो इस बार जो है चौबीस हज़ार दो सौ सैंतीस करोड़ हो गया है। अगर हम इसमें नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो पिछले ईयर में दो बाईस हज़ार आठ सौ छब्बीस करोड़ था, जो इस बार बीस हज़ार चार सौ सतासी करोड़ हो गया है। तो हम जो प्रॉफिट देखते हैं तो कंपनी का प्रॉफिट जो है ईयर ऑन ईयर में हमें घटा हुआ नज़र आ रहा है। अब हम कंपनी का जो शेयर है उसको देख लेते हैं तो दो हज़ार चार सौ छियानवे रुपये पचहत्तर पैसे पे आज के दिन पे लास्ट ट्रेडिंग हुई है और कंपनी ने दो दशमलव सात चार प्रतिशत का रिटर्न आज की डेट में अपने शेयर होल्डर्स को दिया है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हमें अच्छा नज़र आ रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, लेकिन ईयर ऑन ईयर में थोड़ी सी निराशा नज़र आ रही है। अब कंपनी के एसेंशियल्स की बात करते हैं तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो चार लाख पचास हज़ार तीन सौ दस करोड़ का है। नंबर ऑफ शेयर्स एक सौ अस्सी करोड़ के हैं। पीबी रेशियो चार दशमलव तीन सात का है। डिविडेंड यील्ड पॉइंट नाइन टू प्रतिशत का है। ऑपरेटिंग रेवेन्यू अंठावन हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ का है। प्रमोटर्स होल्डिंग जीरो दिखाती है। सेल्स ग्रोथ पैंतीस दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। आर ओ सी दस दशमलव आठ चार प्रतिशत है। एडवांसेस की बात करें तो चार लाख उनतालीस हज़ार नौ सौ नौ करोड़ है। पी रेशियो चालीस दशमलव छः चार का है। फेस वैल्यू दो की है। बुक वैल्यू पाँच सौ इकहत्तर दशमलव तीन एक है। नेट प्रॉफिट की बात करें सत्रह हज़ार सात सौ उनहत्तर करोड़ का है। ई पी एस इकसठ दशमलव चार दो है। आर ओ ई की बात करें तो बाईस दशमलव जीरो दो है और प्रॉफिट ग्रोथ चौरासी दशमलव चार आठ प्रतिशत की दिखाई देती है। तो कंपनी की जो फंडामेंटल्स हैं, कंपनी के जो एसेंशियल्स हैं, काफ़ी हमें अच्छे नज़र आ रहे हैं। अब हम कंपनी के जो फाइनेंशियल ट्रेंड्स हैं, जो पिछले सालों के परफॉर्मेंस है उसको देख लेते हैं। तो कंपनी का रेवेन्यू, ये जो आंकड़े देख रहे हैं वो लाख करोड़ में है। तो कंपनी का रेवेन्यू लगातार बढ़ा है, कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो भी लगातार बढ़े हैं। तो कंपनी का 2017 में जो रेवेन्यू था पॉइंट सिक्स वन लाख करोड़, 2018 में पॉइंट एट सिक्स लाख करोड़, 2019 में वन पॉइंट जीरो फोर लाख करोड़, 2020 में वन पॉइंट जीरो एट लाख करोड़ और इनका जो प्रॉफिट है पॉइंट वन वन लाख करोड़, पॉइंट वन टू लाख करोड़, पॉइंट वन सिक्स लाख करोड़, पॉइंट टू वन लाख करोड़। तो इस प्रकार से हम अगर देखते हैं कंपनी के जो फाइनेंशियल्स को, तो कंपनी जो है ऊपर की ओर ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है। अब हम जो शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में हमें प्रमोटर्स होल्डिंग जीरो नज़र आती है। सितंबर 19 में एफ I I की जो होल्डिंग थी वो बहत्तर दशमलव पाँच दो प्रतिशत थी, जो जून बीस में जाकर सत्तर दशमलव एक सात प्रतिशत हो गई है। तो कंपनी की जो में जो एफ I I की होल्डिंग्स थी वो थोड़ी सी घटी है। अगर हम डी I I की बात करें तो उन्नीस दशमलव तीन छः प्रतिशत के स्थान पर इक्कीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत हुई है, मतलब डी I I holding बढ़ी है। और रिटेलर्स होल्डिंग आठ दशमलव एक तीन प्रतिशत के स्थान पर आठ दशमलव तीन आठ प्रतिशत हुई है, तो रिटेलर्स होल्डिंग भी थोड़ी सी बढ़ी है। ये कंपनी के रिजल्ट से जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जानकारी को इसी प्रकार से साझा करते रहें। धन्यवाद।